नमस्कार दोस्तों, Aao sikhe aj के चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम कनक है और आज हम सीखने वाले हैं सी को का पढ़ते हैं, सी के को का पढ़ते हैं और के को भी का पढ़ते हैं। लेकिन हमें नहीं पता होता कि कब हमें सी को का पढ़ना है, कब हमें के को का पढ़ना है और कब हमें सी के को का पढ़ना है। अभी मैं का की बात कर रही हूँ कि का के लिए हमें क्या-क्या लिखना होता है। का के लिए हम सी लिखते हैं, का के लिए हम सी के लिखते हैं और का के लिए हम के भी लिखते हैं। लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा सही है और कौन सा कब लिखना है। जैसे कि सबसे पहले हम जानेंगे सी। सी को कब लिखते हैं? जब हमें देखिए, मान लीजिए आपको का लिखना है और उसके लिए आपको सी लिखना है, तो आपको कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर सी आना चाहिए का के लिए? देखिए, शुरू में हमें हमेशा सी लिखना होता है का के लिए। जैसे कि केबल हो गया, कोल्ट हो गया और आपका कॉमिक हो गया, टॉपिक हो गया। अब टॉपिक और कॉमिक में थोड़ा सा आपको अलग दिख रहा है। मैंने आपसे बोला कि अगर सी शुरू में होगा तब हमें सी को का पढ़ना है, लेकिन यहाँ तो सी लास्ट में है। अगर सी पांचवें नंबर पे, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच, ये पांचवा नंबर है और ये भी पांचवा है, एक दो तीन चार पाँच, हमेशा पांचवें नंबर पे सी आता है का के लिए। ठीक है, तो आपको पता चला कि सी यानी कि का के लिए अगर हमें सी लिखना है तो कब लिखना है। अब मैं आपको समझाऊंगी। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि सी हम कब लिखते हैं लिखते वक्त। आपको मैंने पढ़ने के तो रूल सिखाई दिए हैं, सारी वीडियो आपको पढ़ने के लिए मिल जाएगी यूट्यूब पे। लेकिन अगर आपको लिखने के रूल सीखने हैं तो अब से हम सीखने वाले हैं लिखने के रूल्स। जी हाँ, तो यहाँ पर हमने जाना कि सी हमें कब लिखना होता है। अगर हमें का लिखना है तो का के लिए सी कब लिखते हैं। ये हमारा फोन नंबर है। अगर आप हमारे पास कोचिंग करना चाहते हैं तो आप अपने घर बैठे हमारे पास कोचिंग कर सकते हैं। कैसे करना है, कितनी फीस है, क्या तरीका है, मैंने फीस आपके हिसाब से ही रखी है, ना ही ज़्यादा है, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है। जितना आप आसपास अपने कोचिंग, छोटे से कोचिंग होते हैं आसपास जो भी गली मोहल्ले में, जितनी फीस वहाँ पर देते हैं इतनी फीस मैं आपसे ले रही हूँ। मैं आपसे बिल्कुल भी ज़्यादा फीस नहीं ले रही हूँ, क्योंकि मुझे पता है जितने भी टीचर होते हैं ना, वो क्या करते हैं, पाँच हज़ार रुपये फीस लेते हैं, तीन हज़ार रुपये फीस लेते हैं, दो हज़ार रुपये फीस लेते हैं। मैं इतनी फीस नहीं लूँगी, मैं आपके हिसाब से ही फीस ले रही हूँ जितनी आप दे सकते हैं और जितनी आपके लिए ज़्यादा भी ना हो। हमारे कोचिंग में हर कोई कोचिंग पढ़ सकता है, चाहे वो किसी भी एज का हो, किसी भी उम्र का हो, बड़ा हो, छोटा हो, स्कूल जाता हो, ना जाता हो, जॉब करता हो, सभी के लिए ये कोचिंग है।
ये सभी के लिए कोचिंग है। लेडीज़ हो, जेंट्स हो, सभी के लिए, किसी के लिए भेदभाव नहीं है यहाँ पर कि आपको ही एडमिशन मिलेगा, आपको ही हर कोई पढ़ सकता है। बस आपके पास एक फ़ोन होना चाहिए और व्हाट्सएप होना चाहिए तो आप ये कोचिंग कर सकते हैं। चलिए अब हम दूसरा टॉपिक देख लेते हैं कि भाई सी के कब लिखते हैं का के लिए। अगर हमें का लिखना है और का के लिए सी के आ रहा है तो हमें कैसे पता चलेगा कि सी के कब लिखना है का के लिए। तो चलिए इस टॉपिक की बात कर लेते हैं। पहले मैं जल्दी से लिख देती हूँ, फिर मैं आपको समझाऊँगी। ओके, तो चलिए जल्दी जल्दी लिख लेते हैं ताकि आपको भी टाइम खराब ना हो और आप भी इस रूल्स को लिख लीजिए, क्योंकि बाद में आपको कहीं ये सीखने को नहीं मिलने वाला। तो अब आया टॉपिक सी के, कि भाई सी के कब लिखा जाता है का के लिए। जैसे कि सिख, मैं कुछ एग्जाम्पल भी लिख देती हूँ ताकि आपको समझ में आए। और जैसे कि ब्लैक, तो ब्लैक में आप देख रहे हैं सी के लिख रहे हैं, सिख में सी के लिख रहे हैं, क्लॉक सी के लिख रहे हैं, और लिख, लिख में भी सी के लिख रहे हैं, और चैक, चैक यहाँ पर लिख देती हूँ, ठीक है, चैक। वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन मैं अभी आपको कुछ एग्जाम्पल समझा देती हूँ। जैसे कि आपने देखा, इसमें भी सी के लिखा, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। और हमें कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर सी के लिखना है? अगर मैं आपसे बोलूँ कि का लिखो तो क्या आपको पता चलेगा कि मुझे सी के लिखना है या फिर सी लिखना है? चलिए सी का तो पता चल जाएगा क्योंकि मैंने आपको बता दिया, लेकिन सी के लिखना है ये कैसे पता चलेगा? हमेशा अगर चौथे नंबर पे, यानी कि चौथे नंबर पे का आएगा तो आपको सी के लिखना है। याद रखिएगा, चौथे नंबर पे क आएगा तो आपको सी के लिखना है। जैसे कि सिख, या तो आप उसे तीसरे नंबर पे लगा लीजिए, चौथा नंबर रहने दीजिए, क्योंकि अब ये दोनों मिलके तो तीसरा ही हो जाएगा, लिखने में ही पता चलेगा। लिखने में चौथे पे और पढ़ने में आपको पता है सिख, यानी कि तीसरे नंबर पे अगर का लिखा जा रहा है तो आपको सी के लिखना है। वो आपके बोलने से तीसरे नंबर पे होगा, लेकिन लिखने पे चौथे नंबर पे होगा। तो याद रखिएगा, जैसे आपको सिख लिखना है, ब्लैक लिखना है, क्लॉक। अब आपको एक चीज समझ में नहीं आ रही होगी, आप सोच रहे होंगे यहाँ पर तो एक दो तीन चार पांच, ये तो पांचवें नंबर पे है, तो हम इसमें क्यों सी के लिख रहे हैं? देखिए एक बात हमेशा याद रखिएगा, अगर कहीं पर भी B L, M L, P L, अगर इन दोनों के बीच में मात्रा नहीं होती है तो इसको आधा लिखते हैं।
अगर शुरू में कोई भी शब्द आधा है तो उसको मत गिनिए, क्योंकि ये जो आधा है ये इसी के साथ जुड़ जाएगा। ये जो ब है, ब और ला हो जाएगा, तो ये दोनों एक ही माने जाते हैं। इनको आपको दो नहीं मानना है, क्योंकि ये तो इसके साथ ही लिखा जा रहा है ना, इसको आपको अलग से इस तरीके से तो लिखना नहीं पड़ रहा है ना, आपको इसको इसके साथ ही लिखना पड़ रहा है, यानी कि ये एक ही माना जाएगा। इसीलिए क्योंकि इन दोनों के बीच में कोई भी मात्रा नहीं है, तो पहला वाला आधा लिखा जा रहा है और पूरा वाला ला, यानी कि पूरा वाला सॉरी एल पूरा लिखा जा रहा है, मैं अभी कंफ्यूज हो गई हूँ। तो इन दोनों को एक ही माना जाएगा क्योंकि ये आधा है, ठीक है, क्योंकि ये एक है तो एक दो तीन चार, ठीक है। अगर आपने स्पेलिंग लिख ली है तो वो चौथे नंबर पे, लेकिन अगर आप नहीं लिखी है और आप ब्लैक बोल रहे हैं तो वो तीसरे नंबर पे हो गया, ठीक है ना, याद रहेगा ना। अगर कहीं पर भी तीसरे नंबर पे क आ रहा है बोलने में तो आपको सी के लिखना है, और अगर स्पेलिंग लिख दी है तो उसमें वो, क्योंकि सी और के दो हैं तो वो तीसरे नंबर पे सी हो गया और इसके चौथे नंबर पे हो गया, यानी कि दोनों एक ही है तो इसलिए ये दोनों तीसरे नंबर पे ही माने जाएंगे। तो याद रखिएगा, कहीं पर भी तीसरे नंबर पे का लिखना है तो हमेशा तीसरे नंबर के लिए सी के लिखते हैं। जैसे कि यहाँ पर भी आप देख रहे हैं, सी को आधा का लिख रहे हैं, एल को ला लिख रहे हैं, यानी कि ये भी एक ही माना जाएगा, और ओ दूसरा और ये दोनों तीसरे। समझ में आया? इसमें देखिए पहला, सॉरी पहला, दूसरा और ये तीसरा। फिर यहाँ पर भी जैसे कि चेक है तो पहला, दूसरा और तीसरा। समझ में आ रहा है? थोड़ा सा नीचे को कर देती हूँ ताकि आपको सही से दिखे। ओके, ये हमारा फोन नंबर है। आप खुद सोचिए, जब वीडियो में सिर्फ एक वीडियो से आपको इतना कुछ सीखने को मिल रहा है तो कोचिंग में कितना कुछ सीखने को मिलेगा आप खुद जान सकते हैं। अगर आप अपने आसपास किसी भी कोचिंग में जाते हैं, बड़े से बड़े कोचिंग में भी मैं आपको लिख के दे सकती हूँ, कितना भी बड़ा कोचिंग हो वो आपको कभी लिखना नहीं सिखाएगा, वो आपको कभी पढ़ना नहीं सिखाएगा। वो लोग क्या बोलते हैं, आइए हम आपको कोचिंग में अच्छे से सिखाएंगे, लेकिन आप उनसे बोलना मुझे लिखना सीखना है और मुझे पढ़ना सीखना है, तो लिखने के लिए क्या बोलेंगे, ठीक है हम आपको लिखना सिखा देंगे, लेकिन लिखना क्या सिखाएंगे, आपको वो टेंस सिखाएंगे, टेंस सीखिए और टेंस वगैरह, सेंटेंस बनाना, ये सब सीखिए। लेकिन ये जो लिखने की स्पेलिंग वगैरह ये आपको कोई नहीं सिखाएगा। किसी भी कोचिंग में चले जाइए, कोई भी आपको नहीं सिखाने वाला। और जो मैं पढ़ना सिखाती हूँ वो भी कोई नहीं सिखा सकता।
पहला पढ़ना भी सीख रहे हैं यहाँ पर इस कोचिंग में, लिखना भी सीख रहे हैं और बोलना तो सीख ही जाएँगे। चलिए बोलना तो कहीं भी सीख जाएँगे, मैं ये नहीं कह रही कि मेरे पास ही सीखेंगे, बोलना तो आपको कोई भी सिखा देगा, लेकिन लिखना और पढ़ना आपको कोई नहीं सिखा सकता। अगर आपको लगता है कि आपको ये कोचिंग करना चाहिए तो इस नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए सिर्फ हाई का, या फिर कॉल भी कर सकते हैं, लेकिन कॉल आप सुबह के टाइम करना, रात के टाइम मत करना अभी, ठीक है, क्योंकि अभी बहुत टाइम हो जाएगा और इस टाइम मेरी कोचिंग भी होती है नौ बजे, ठीक है। उसके बाद आया क्वेश्चन के, भाई के कहाँ लिखा जाता है? हमें सी का पता चल गया, सी के का पता चल गया, अब के कहाँ लिखते हैं? चलिए मैं लिख देती हूँ, फिर मैं आपको समझाऊंगी। अब जैसे कि आप लोग देख रहे हैं के कहाँ पर लिखा जाता है, अट्ठारह ऐसी वर्ड मीनिंग है जहां पर के लिखा जाता है का के लिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं छह वर्ड मीनिंग तो मैंने लिखवा दिए और 18 मैं लिखवा देती हूँ, लेकिन इन छह वर्ड मीनिंग को आप लिख लीजिएगा ताकि आपको याद रहे। टोटल 18 ऐसी वर्ड मीनिंग होती है जिसमें के आता है। हाँ, के एन भी आता है जिसमें के साइलेंट होता है, लेकिन अभी मैं साइलेंट नहीं सिखा रही हूँ। आगे जाके मैं ये भी सिखाऊंगी कि आपको लिखते टाइम कैसे पता चलेगा कि कौन सा लेटर्स कहाँ पर साइलेंट है और कौन सा किसको आपको कैसे लिखना है वगैरह वगैरह जो भी है, मैं आपको वो सब बाद में सिखाऊंगी। अभी जिस टॉपिक की मैं बात कर रही हूँ सिर्फ मैं उसी की बात करूंगी, मैं आपको कंफ्यूज करना नहीं चाहती। तो अट्ठारह ऐसे वर्ड्स हैं जिसमें आपको के लिखना होता है, तो इसको लिख लीजिए, बाकी मैं भी लिख देती हूँ। ओके, तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं किक हो गया, किचन हो गया, कीपर हो गया, किंडल हो गया, किंगडम हो गया, काइट हो गया, किटन हो गया, किंग हो गया। वैसे तो दो तीन और भी है, लेकिन अभी मैंने आपको चौथा लिखवा दिए हैं, बाकी अभी लिखवा दूंगी, ज्यादा बड़ी वीडियो ना हो। तो आज हमने क्या सीखा? आज हमने सीखा कि भाई सी के कब लिखते हैं का के लिए, सी कब लिखते हैं और के कहाँ लिखते हैं, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि अगर आपको का लिखना है तो आपको कौन सा वाला लिखना है इसके लिए, क्योंकि तीनों ही का है तो तीनों का मैंने तरीका बता दिया है। 18 वर्ड मीनिंग में आपको के लिखना होता है और बाकी सभी जगह मैंने बता दिया है ये हमेशा तीसरे नंबर पे आता है और ये पहले नंबर पे या फिर पांचवें नंबर पे, यानी कि चौथा नंबर भी लगा सकते हैं। वैसे तो ये दोनों अगर एक साथ काउंट गिनेंगे तो, नहीं तो ये पांचवा नंबर ही रहेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। इसके बाद मैं देखती हूँ अगर कल टाइम मिला या परसों तो मैं आपको सिखाऊंगी सी एच। सी एच को का भी पढ़ते हैं, सी एच को चा भी पढ़ते हैं और शा भी पढ़ते हैं, लेकिन हमें लिखते वक्त कैसे पता चलेगा कि इसको कब चा लिखना है कब सा लिखना है। अभी मैं आपको सी एच का ये नहीं बताऊंगी कि सी एच की ये वर्ड मीनिंग है, इसको याद रख कर लीजिए, इसमें का लिखते हैं, ये बीस वर्ड मीनिंग है, ये तीस। नहीं, मैं आपको सही तरीका बताऊँगी कि लिखने में जैसे मैंने इसको दूसरे तीसरे नंबर पे आते ना, ऐसे मैं आपको ऐसा तरीका बताऊँगी जिससे आप आसानी से चुटकियों में लिख लेंगे कि सी एच को कहाँ पर का लिखना है, कहाँ पर चा लिखना है और कहाँ पर सा लिखना है। अगर चाहते हैं सीखना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, तभी आपके पास वीडियो आएगी। घंटी का बटन होगा, उस पर टच कीजिए और कमेंट कीजिए जो भी आपको समझ में नहीं आता है। और कॉल कीजिए अगर आप हमारे पास कोचिंग करना चाहते हैं। और हाँ दो बुक नई आई है जिसमें आपको बहुत सारे रूल्स मिलने वाले हैं इंग्लिश पढ़ने के, लिखने के और बोलने के। तो जल्दी कीजिए, कभी ऐसा ना हो बाद में आपको मिले ना मिले। बुक लेने के लिए भी आपको इसी नंबर पे मैसेज करना है व्हाट्सएप पे। और दो बुक तीस रुपए की है और एक बुक लेंगे तो वो बीस रुपए की है। एक जो बुक है हमारी एक सौ छप्पन पेज की है और दूसरी जो है दस रुपए की है। यानी कि टोटल तीस रुपए देने होंगे। और कोचिंग करने के लिए भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। जल्दी से कॉल कीजिए या कॉल मत कीजिए, अभी रात का टाइम है, सुबह करना, अभी आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करना। चलिए बाय, आगे मिलेंगे कुछ नया लेके।